Hello friend, welcome to my channel The Technical Intro. Please subscribe my channel and click on the bell icon as soon as possible for more and get notification. दोस्तों मैं हूं Rajkumar. चलिए शुरू करते हैं आज का नया और यूनिक वीडियो। दोस्तों आज हम दिखाएंगे HP All In One Desktop कैसे upgrade करेंगे SSD and RAM, और साथ ही साथ दिखाएंगे ये जो IPS panel है वो पैनल किस तरह खोल सकते हैं आप लोग, क्योंकि ये जो पैनल है एच टू एच पैनल है, इसलिए इधर उधर आप लोग करते हैं तो पूरा स्क्रीन ख़राब हो जाएगा, डैमेज हो सकता है। तो स्टेप बाय स्टेप देखिए कि किस तरह ये नया जो AIO है वो आप लोग खोल सकते हैं। तो देखिए पीछे एक पूरा ब्रांड न्यू है, तो पहले इसको upgrade करेंगे। तो पीछे देखिए ये जो कवर है स्टैंड के बीच में ये वाला लॉक से जुड़े रहते हैं, तो इस तरह आप लोगों को इस लॉक को खोल देना है। ये पूरा नहीं खुलेगा, सिर्फ थोड़ा लूज होगा और ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि अंदर स्क्रू से ये जुड़े रहते हैं। ये बहुत ही सेंसिटिव है, तो जब ये काम आप लोग कीजिए तो ध्यान पे रखिए कि स्क्रीन पे किसी प्रकार चोट ना आए, नहीं तो स्क्रीन डैमेज हो सकता है, और अगर डैमेज हो गया तो ये आपका बहुत महंगा पड़ सकता है। तो बी केयरफुल। तो ये देखिए पहले स्टैंड जो है वो पार्ट रिमूव करना है, और इसके लिए पहले मैंने ये वाला ऑप्शन लूज किया था। देन देखिए इधर दो साइड में दो स्क्रू है, जो स्क्रू स्टैंड को इस सिस्टम के साथ जुड़े रहते हैं। तो इसको पहले हम इस तरह, ये देखिए, ये देखिए थोड़ा स्क्रू, ये देखिए खुल गया। अभी अभी ये जो पार्ट है ये हम साइड में रख देंगे। आप लोग स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, स्किप करके मत देखिए, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इधर कई सारे स्क्रू है और लॉक है। जो लॉक और स्क्रू स्टेप बाय स्टेप खोलना है। तो हम लोग क्या करेंगे, अभी ऊपर का जो देखिए ये वाला स्टिकर लगा हुआ है, ये पार्ट हम हाथों से इसको खोलने की कोशिश करेंगे। इधर कुछ स्क्रू ड्राइवर वगैरह यूज़ मत कीजिए, नहीं तो ये स्क्रीन डैमेज हो सकते हैं। देखिए इस तरह आप हाथों से अपने पास खींचते तो ये खुल जाएगा। तो देखिए, ये देखिए ऊपर के पार्ट ये अलग हो चुका है। अब देखिए इधर कई सारे स्क्रू है। आप लोगों को जितने सारे स्क्रू इधर दिखाई देगा, हर एक स्क्रू आप लोगों को खोलना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि एक भी स्क्रू इधर रह गया तो स्क्रीन आप लोग खोल नहीं पाएंगे। एक एक करके स्क्रू को खोल देते हैं इस तरह। और पहले क्या होता था कि स्क्रीन जो है वो बेस रहता था साइड में, ऑलमोस्ट हाफ इंच या एक इंच के आसपास बेस रहता था और उसमें बेस में स्क्रू लगे रहते थे, तो वो हम इजीली असेंबल एंड डिसअसेंबल कर सकते थे। लेकिन ये जो अभी नया मॉडल है आ गया मार्केट में, ये नया मॉडल में एच टू एच डिस्प्ले है, IPS पैनल है और इसे कारण नैरो ब्रेजल है, कोई ब्रेजल नहीं है। जैसे कि आप लोगों का स्मार्टफोन होते हैं सेम वैसा ही है। इधर साइड में कोई बेस नहीं है, तीनों साइड में कुछ नहीं है, जस्ट नीचे आपका जो स्पीकर वगैरह लगाने का ऑप्शन है इसलिए नीचे है। बाकी तीनों साइड आपका लेफ्ट राइट एंड टॉप में कोई बेस नहीं मिलेगा। तो इस तरह देखिए, हम पहले स्क्रू, जितना सारा स्क्रू है हर एक स्क्रू को खोल देना है। ये All In One Desktop है, ये नया नहीं है, ये बहुत साल पहले कंपनी ने लॉन्च किया था, लेकिन अपग्रेड होते होते अभी इस ऑप्शन में आ चुका है। ये बहुत ही हैंडी है, लैपटॉप का सारे फीचर्स इसमें है, सिर्फ इसमें बैटरी नहीं रहते हैं। बाकी लैपटॉप में जो जो फीचर्स रहते हैं ऑलमोस्ट सभी फीचर्स इसमें मिल जाएगा आप लोगों को, जैसे कि speaker, wireless LAN card, Bluetooth, DVD ROM, इस तरह का हर एक चीज़ इसमें इनबिल्ड है और एक कॉम्पैक्ट है। और ये चीज़ एडाप्टर से चल, चलते हैं, 65 वाट का एडाप्टर से चलते हैं, इसलिए पावर कंजम्पशन जो है बहुत ही कम है। ऑलमोस्ट जो डेस्कटॉप टावर डेस्कटॉप होते हैं उससे लगभग 40% पावर कंजम्पशन हो जाते हैं। और बात करें कि वायर का, इसमें, अ, कोई वायर वगैरह नहीं है साइड जो कीबोर्ड माउस है वो भी वायरलेस मिल जाएगा आप लोगों को। और इसमें हम अभी SSD लगाएंगे, सॉलिड स्टेट ड्राइव, क्योंकि ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम अभी हार्ड डिस्क दे के आया है, इसमें इनबिल्ट SSD नहीं है। और आप लोग जानते ही हैं कि अभी जो विंडोज़ है, विंडोज़ 10 या 11, तो अभी हर एक सिस्टम में जेन्युइन OS इनबिल्ट रहते हैं। तो अगर अपडेट करके इसमें लेटेस्ट वर्जन कर देंगे तो इसमें जो हार्ड डिस्क है वो इस सिस्टम को ठीक से रन नहीं कर पाएगा और स्लो परफॉर्मेंस हो जाएगा इस सिस्टम को। तो इसलिए हम इसमें रैम और साथ ही साथ SSD upgrade करेंगे। तो आप देखिए इस तरह स्क्रीन को हम रिमूव कर देते हैं। और पीछे देखिए दो केबल है, एक है VGA का और एक इधर पावर का। तो ये पूरा नया यूनिट है, नया यूनिट में ही हम इसको अपग्रेड करके यूज़ करेंगे। अंदर जो बोर्ड है वो भी आपको जूम आउट करके दिखाएंगे। ये देखिए केबल है, ये देखिए अंदर इधर हार्ड डिस्क से ये पूरा सिस्टम है, देखिए बोर्ड है ये। और इधर रैम रहते हैं। इधर दो स्क्रू है, दो स्क्रू को खोलने से रैम बाहर आ जाएगा। ये लैपटॉप का ही रैम है। जैसे कि मैंने बोला कि ऑलमोस्ट लैपटॉप में जो जो फीचर्स मिल जाते हैं, all in one में भी सेम फीचर्स मिल जाते हैं। लोग इसको अभी ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि ऑफिस हो, घर पे हो, तो यही all in one चीज़ ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें पावर कंजप्शन होते हैं, कैरी करना थोड़ा इजी होता है। टावर डेस्कटॉप जो है उधर एक मॉनिटर रहता है, कई सारी केबल ऐड हो जाते हैं, इसलिए उसके लिए एक टेबल चा-, चाहिए, वो भी बड़ा वाला, लेकिन इसमें छोटा वाला टेबल से कम चल जाएगा। तो ये देखिए, ये वेस्टर्न डिजिटल का SSD है, ये एन वी एम ई है, M dot two N V M E latest version SSD है। SSD हम डाल देंगे और इसमें विंडोज़ जो है विंडोज़ 11 हम इसमें डाल दे देंगे और इसमें रैम भी अपग्रेड करके डबल कर देंगे, क्योंकि इसमें by default four G B RAM है। हम और भी इसमें और एक फोर जी बी ऐड कर देंगे। दो रैम हम लोग इधर लगा सकते हैं। Up to thirty two G B तक रैम एक्सटर्नल कर सकते हैं। हम लोग <clears throat> इधर टू फोर्टी जी बी का एस एस डी लगाया है। आप लोग चाहें तो इससे भी ज़्यादा कैपेसिटी का एस एस डी लगा सकते हैं, जैसे कि फोर एट्टी का, फाइव ट्वेल्व का, इस तरह का कई सारे वर्जन होते हैं, कई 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 सारे कंपनी है, उसी हिसाब से कई सारी वर्जन रहते हैं, मतलब जीबी का। तो आप लोग कोई भी एन वी एम ई अच्छे वाला कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह मैंने सेट कर दिया और स्क्रू को भी डाल दिया, असेंबल कर दिया पार्ट टू पार्ट। वो मैंने दिखाया नहीं कि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो देखिए ऊपर का जो पार्ट था वो मैंने इस तरह का सिर्फ पुश कर रहा हूँ तो वो लॉक हो जा रहा है, क्योंकि ये पूरा पार्ट लॉक से जुड़े रहते हैं, तो इसीलिए मैंने लॉक कर दिया। और अब हम इसको जो स्टैंड है ये देखिए फिर से हम इसको जोड़ देते हैं। और ये दो साइड में आपको तो पता ही है कि दो साइड में दो स्क्रू है और दो स्क्रू लगाने से ही ये जो स्टैंड है स्टैंड इसमें फिक्स्ड हो जाते हैं। और अभी ये देखिए इसको थोड़ा सा सेट करके हम पुश कर देंगे जस्ट, क्योंकि इधर दोनों साइड में चार चार करके लॉक रहे थे बस। अब देखिए ऑन करके दिखा रहा हूँ, ये देखिए सिस्टम, इसमें विंडोज़ 11 है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज इतना ही, जय हिंद, नमस्कार।